पावर स्टार पवन सिंह की एक फिल्म जिसका इंतज़ार बनने से पहले ही लोग करने लगे हैं। फिल्म अभी बनी नहीं है, लेकिन फिल्म का इंतज़ार उनके फैंस बेसब्री से कर रहे हैं। फिल्म का फर्स्ट शेड्यूल पूरा हो चुका है, सेकंड शेड्यूल बाकी है, लेकिन सेकंड शेड्यूल शुरू क्यों नहीं हो रहा है, फैंस ये जानना चाहते हैं। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के साथ हम वीडियो लेकर आए हैं, क्योंकि हमें पता है कि पवन सिंह के जितने भी फैंस हैं उनके लिए ये फिल्म कितनी खास है। हम बात हर हर गंगे की कर रहे हैं। जी हाँ, हर हर गंगे की। और ये फिल्म इसलिए क्यूरियोसिटी का कारण बनी है क्योंकि भोजपुरी की अब तक की सबसे महंगी बजट की फिल्म बन रही है तो और ये पैन इंडिया फिल्म के तहत बनने वाली पहली भोजपुरी फिल्म है। जी हाँ, इसे अलग-अलग भाषाओं में रिलीज़ किया जाएगा अलग-अलग स्टेट में। खैर, अब हम बता देते हैं कि क्यों इस फिल्म का जो सेकेंड शेड्यूल है वो अभी तक शुरू नहीं किया गया है। फिल्म के डायरेक्टर चंदन उपाध्याय से लगातार लोग ये सवाल कर रहे हैं तो और इसका जवाब ये है कि फिल्म में अभी कई गाने रखे जाने हैं जिसकी शूटिंग बनारस से बाहर होगी, लाइक शिमला, उत्तराखंड, गंगोत्री जैसे इलाकों में। और ऐसे में पावर स्टार पवन सिंह की डेट मिलना भी एक बहुत बड़ा खेल है, क्योंकि बैक टू बैक आप देख रहे होंगे कि पावर स्टार पवन सिंह के गीत रिलीज़ हो रहे थे, पहले सावन के, फिर नवरात्र के और अब छठ के। जैसे ही छठ पूजा के रिकॉर्डिंग और शूटिंग कंप्लीट हो जाएगी, पावर स्टार पवन सिंह अपनी इस मच अवेटेड फिल्म को टाइम दे देंगे और उनका टाइम मिलते ही फिल्म के गाने और बाकी बचे शेड्यूल को कंप्लीट किया जाएगा। अगर power star Pawan Singh time देने में नाकामयाब रहते हैं या फिर कुछ कोई दिक्कत आ जाती है तो इन सारे सीन को डायरेक्टर साहब शूट कर लेंगे मुंबई में, ताकि फिल्म को तय समय पर रिलीज़ भी किया जाए। ऑडियंस में इस फिल्म के क्रेज़ को देखते हुए चंदन उपाध्याय इस फिल्म से कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, इसलिए चंदन उपाध्याय चाहते हैं कि इस फिल्म को तय टाइम पे भी रिलीज़ करना उतना ही ज़रूरी है जितना सेकंड शेड्यूल कंप्लीट होना। तो क्या कहेंगे आप हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।